गुरुनानक देव जी के 550 में प्रकाश पर्व में 36 गड़ की राजधानी रायपूर के खालसा स्कूल में आयोजित कारक्रम में मुख्यमंत्री भूपेश पखेल शामिल हुए उन्होंने गुरु ग्रंथ साहिव में मत्था टेका और प्रदेश वासियों को सुख सम्रध्धी की कामना भी की इसके अलावा उन्होंने उपस्तित लोगों को प्रकाश पर्व की बधाई और शुपकामनाय दी इस मौके पर उन्होंने कहा कि गुरु नानक देव महान संथ थे जिनोंने जीवन जीने की कला सिखाई उन्होंने प्रेम, सदाचार, भाईचारा और समानता का संदेश दिया मुख्यमंत्री ने गुरु नानक देव के जीवन से जुड़े प्रसंग का उलेक करते हुए कहा कि गुरु नानक देव जी ने जो खरा सौदा किया वही आज लंगर के रूप में प्रसिद्ध है मुख्यमंत्री ने सिख समाज के प्रशंसा करते हुए कहा कि सिख समाज की पहचान एक जिन्दा दिल कौम के रूप में होती है हर परिस्तिती में कैसे खुश रहा जा सकता है उनसे सीखना चाहिए समानता और सांती और भाईचारा का संदेश देने वाले महान संत गुरुनानक देजी के आज पर 580 जहनती के आउसर पर मैं सबको बढ़ाई देता हूँ जे इस में एकता भाईचारा बना के रखना है तो गुरुनानक देखे संदेशों को हमको जिवन में उतारना होगा मैं इस होसर पर पुरा सबको बलाई देता हूं सुपामना देता हूं